एहम्दाबाद के रविशंकर रावल कलाभवन में लगातार तीन साल से प्रशाद बाटा जा रहा है तो किस वज़े से प्रशाद बाटा जाता है आईए आगे हम आपको दिखाते है एहम्दाबाद के रविशंकर रावल कलाभवन में तीन साल से हर शनिवाल को साम साथ बच के 30 मिनट में सध्धालों को गुजरात के कराकरों द्वारा प्रशाद बाटा जाता है बिना नाम बिना बैनल के साथ सद्धा से प्रशाद में गर्मा गरम मसाला खिसरी के साथ छास दी जाती है करीबन चार सो से अधिक लोग हनवन दादा का प्रशाद गुहन करने आते हैं गुजरात का आर्टीस्ट कुछ न कुछ करते रहते हैं और यही एक एक्टिविटी है एमदाबाद में लोगाडन के पास रवी संकर रावल कलाभवन के बाहर लगातार तीन साल से हर सनीवार को शाम को साड़े साथ बजे एक खिच्ड़ी और छास का प्रशाद का आयोजन करते हैं करीबन 4-4.5 लोग ये खिच्ड़ी प्रशाद का लाब लेते हैं यहां की खासियत यह है ये प्रसाद का जो काउंटर है उसके पीछे ना कोई बैनर है ना किजी का नाम है हर शनिवार को एक दाता आ जाते हैं लगातार तीन साल से चलती ही ये एक्टिवीटी में आज तक एक भी ब्रेक नहीं आया हमें कुशी है कि लोग यहां से ये प्रसाद लेके जाते हैं और रात का खाना हो जाता है कि अजय को जाते हैं इन साल से यहां पर खाने के लिए आरेव सनिवार को आरेव में खाने के लिए हमारा परिवार भी आता है खाने के लिए परशाद अच्छी है परशाद भी अच्छी रखती है और मज़ा भी आता है परशाद में नाम में क्या रखा है ये आपको हमने वीडियो में दिखाया कि अगर मन में वो शद्धा तो उसके नाम की या बैनर की जरूत नहीं पड़ती